हेलो मेंबर्स, देखो हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं यहाँ पे कि नेक्स्ट डे टुमारो मार्केट कैसा रह सकता है। देखो मार्केट में बहुत सारे स्टॉक की न्यूज आ रही है, रिजल्ट आ रहे हैं, एफआई ने सेलिंग की है, तो क्या स्ट्रेटेजी हो सकती है वो हम लोग डिस्कस करेंगे one by one stock sequence के हिसाब से। एंड आप लोगों की काफी क्वेरीज आ रही है, ठीक है। ये सर आप लोगों ने प्रॉफिट बुक किया था एच एफ सी एल के अंदर, कॉन्ग्रेचुलेशंस भाई। हम लोगों ने आपको पहले भी बताया था कि स्टॉक ऊपर जा सकते हैं, फिर प्रॉफिट बुकिंग, और आज ये ब्रेकआउट किया है, ठीक है। एंड काफी लोगों की क्वेरीज है तो वो भी वन बाय वन जरूर कवर करेंगे। क्लियर? चलिए फटाफट स्टार्ट कर लेते हैं। अब देखो एक, एक पॉइंट जरूर बताना चाहूंगा, मैंने अभी रिसेंटली दो वीडियो रखे हैं पीएसयूज के बारे में, वापस कुछ, अ, अपडेट्स है, और आईएफसीआई और एचएफसीएल यहाँ पे स्टॉक मोमेंटम क्यों किए और कितना और जा सकते हैं। वैसे मैं बताना चाहूंगा ये मेरा रिस्क है तो इसके वाली कैटेगरी है। अ, टेक्स्ट आप बोल सकते हैं थंबनेल में मुझे ज्यादा जगह मिली नहीं, वरना मैं यहाँ पे लिख देता, ठीक है। और अदानी ग्रुप का भी आज एक वीडियो आ चुका होगा, वो जरूर देख लीजिएगा अगर अदानी का ग्रुप का आपने वीडियो नहीं देखा है तो आज के दिन में, ठीक है। चलिए मुद्दे पे आ जाते हैं। अब देखो आज मार्केट ने बहुत सॉलिड पुल बैक दिया है, ठीक है। यस्टरडे जो फॉल था बहुत सॉलिड पुल बैक दिया है। मैंने आपको हमारी जो फ्री टेलीग्राम चैनल है उसमें आपको क्लियर बताया था कि जो यस्टरडे का फॉल था वो बहुत खतरनाक था। अब आज के दिन के अंदर अगर मार्केट फॉल कर जाता है वापस तो आप ये समझो कि ये प्रॉफिट बुकिंग थोड़ी बड़ी वाली हो सकती है, लेकिन अगर रिकवर कर गया तो ये पॉजिटिव संकेत माने जा सकते हैं। अब आज अगर बात करने जाए तो रिकवरी बहुत बड़ी हुई है। अब देखो समझो बात को, ये जो फॉल था यहां पे फॉल आया था, उसके बाद जो रिकवरी हुई है ये सिमिलर काइंड ऑफ रिकवरी है। क्या सिमिलर काइंड ऑफ रिकवरी है, ठीक है। यानी कि चांसेस है कि मार्केट और रिकवर हो सकता है, ठीक है। आज अगर मिड कैप्स देखोगे करीब दो परसेंट की मिड कैप्स में भी रिकवरी होती हुई दिखाई दी, सिमिलर काइंड ऑफ पैटर्न। आप देखो यहाँ पे बड़ा फॉल, उसके बाद बड़ी रिकवरी। छोटी अगर रिकवरी होती तो इसको नल्ला पुल बैक कह सकते थे, लेकिन ये बड़ी रिकवरी है तो इसको नल्ला पुल बैक नहीं कह सकते। और उसके अलावा यहाँ पे काफी, अ, स्टॉक्स हो जाते हैं, S G N G S stock जो यहाँ पे ऑलरेडी प्रीवियस डे का, अ, हाई के पास पहुंच चुके हैं, ठीक है। तो आप इसको फॉल्स पुल बैक नहीं बोल सकते अभी के लिए, थोड़े वॉलेटाइल होंगे लेकिन फॉल्स पुल बैक नहीं बोल सकते। ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। चलिए देखो अब एफआई की सेलिंग तो है करंट ईयर के अंदर, या लास्ट आप बोल सकते हैं एक्सपायरी है उसके अंदर यहाँ पे एफआई की सेलिंग तो है, तो मार्केट में थोड़ा सेलिंग प्रेशर रहेगा, लेकिन शॉर्ट एंड सिंपल में वॉलेटिलिटी रहेगी। देखो वॉलेटिलिटी कैसी रहेगी, देखो यस्टरडे कैसे मिड कैप फॉल हुआ था, ठीक है, आज वापस रिकवर हो गया, पहले भी हुआ था वापस रिकवर हो गया, तो ऐसी वॉलेटिलिटी आपको दिखाई दे सकती है, यानी कि फॉल भी अपसाइड भी। आप यहाँ पे एक सर ने क्वेश्चन भी पूछा था कि देखो यहाँ पे सी सर, कभी आप बोलते हो मार्केट गिरेगा, कभी आप बोलते हो यहाँ पे रन करेगा, तो अगर दोनों में से एक केस तो सही हुआ ना, ठीक, बात भी सही है, लेकिन यस्टरडे भी तो फॉल हुआ था, आज भी रिकवर हुआ, तो दोनों चीजें भी तो यहाँ पे होती है, समझ में ही बात है। अब देखो मैं शॉर्ट टर्म का, अ, ज्यादा सोचता हूं, ठीक है, शॉर्ट टर्म में मेरे पैसे सर्कुलेट होते हैं तो शॉर्ट टर्म का ज्यादा सोचता हूं, इसकी वजह से मेरा माइंडसेट थोड़ा शॉर्ट टर्म का भी होता है, इसकी वजह से काफी इन्वेस्टर्स कंफ्यूज हो जाते हैं, सर आप कहना क्या चाहते हो, शॉर्ट मतलब गिरेगा या नहीं गिरेगा, ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना, शॉर्ट टर्म में वॉलेटिलिटी रहेगी, गिरेगा थोड़ा बहुत, वापस ऊपर आएगा। लेकिन जैसे कि मैंने आपको समझाया कि end of the elections market में वापस न्यू हाई बनेंगे, ठीक है। मार्केट जितना भी गिरे, मान लो इलेक्शन से पहले गिर जाता है, एनी हाउ जस्ट एग्जांपल, ठीक है, तो वह वापस रिकवर करेगा इलेक्शंस के बाद या इलेक्शन के आसपास। आई बात समझ में? तो पूरा समझिएगा वीडियो को, अगर नहीं समझ में आ रहा क्वेश्चन पूछते रहेगा, मैं आपको आंसर कर दूंगा, ठीक है, शॉर्ट में रखूंगा, आंसर कर दूंगा। चलिए अगला पॉइंट आ जाता है। अब देखो S&P यानी कि यूएस का मार्केट अगर बात करने जाए तो यहाँ पे आप नेटफ्लिक्स देखोगे 11% मोमेंटम करता हुआ दिखाई दिया, काफी रिजल्ट अच्छे आ रहे हैं। आप यहाँ पे देखो नेस्डेक को देखो, सी देखो आप देख सकते हैं नेस्डेक डेढ़ परसेंट ऊपर है और ये लाइफ टाइम हाई को क्रॉस किया। क्या लाइफ टाइम हाई, देखो यहाँ पे ये लाइफ टाइम हाई को क्रॉस किया, यानी कि नेस्डेक तो और ऊपर जाएगा, जिस तरह से भाग रहा है नेस्डेक और ऊपर जाएगा, ठीक है। तो अगर आपके पास कोई एप्लीकेशंस है जहां पे आप नेस्डेक के स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं तो एक बार के लिए सोचिएगा, यस मेंबर सोचिएगा, क्योंकि देखो इस, इस बंदे ने पहली बार इतना बड़ा ब्रेकआउट को कंटिन्यू किया है, ठीक है। तो सोचिएगा जरूर, आपको अगर स्टॉक में इन्वेस्ट करना है यूएस मार्केट के लिए तो काम आ सकता है, ठीक है। चलिए अब देखो काफी स्टॉक के रिजल्ट है, हम लोग वन बाय वन डिस्कस करेंगे एंड क्या हो सकते हैं वो भी डिस्कस करेंगे। तो पहले रिटेल की बात करते हैं, नंबर मुझे अच्छे लग रहे हैं, 47% का सेल्स जंप है, नेट प्रॉफिट 94% का है। तो देखो नंबर मैं इसको पॉजिटिव साइड पे करूंगा, हालांकि कुछ डेप्रिसिएशन है तो आपको फाइनल नेट प्रॉफिट कम दिखेगा क्वार्टर टू क्वार्टर, लेकिन इबिटा या quarter to quarter operating profit positive है, ठीक है। तो हम लोग इसको पॉजिटिव कंसीडर करेंगे। तो मान लो कि सर कुछ भी हुआ, वैसे स्टॉक काफी भाग चुका है, क्या प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है? कह नहीं सकते, ठीक है, एक दिन की मोमेंटम में कह नहीं सकता, लेकिन रिजल्ट अच्छे आ रहे हैं, स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए कोई खराब नहीं है। तो अगर गिरा, जस्ट एग्जांपल, ठीक है, अगर गिरा तो स्टॉक को सोचिएगा जरूर एक लेवल में। देखो स्टॉक का स्ट्रॉन्ग लेवल है 300 का, ठीक है। अब मान लो कुछ भी कल नेगेटिव हुआ, जस्ट एक सिनेरियो नेगेटिव लेके माइंड में चलते हैं कि अगर नेगेटिव हुआ तो स्टॉक मैक्सिमम मैक्सिमम 300 आएगा। यहाँ पे एक बार सोचिएगा, क्वालिटी स्टॉक है, सपोर्ट काफी स्ट्रॉन्ग मुझे दिखाई दे रहा है। एंड मान लो कल साइडवेज रहा तो हम लोग इसको ज्यादा सोचेंगे नहीं शॉर्ट टर्म के लिए, ठीक है। मैंने आपको बताया कि रेलवे स्टॉक्स में आपको सबसे हाई प्रायोरिटी किसको रखनी है, तो आरवीएनएल, आरएफसी जैसे स्टॉक को हाई प्रायोरिटी रखनी है, और हाँ तीसरा आईआरसीटीसी, ठीक है। तो स्टॉक्स रिजल्ट अच्छे है, लेकिन मैं इसको अभी अवॉइड कैटेगरी में रखूंगा, लॉन्ग टर्म के लिए क्वालिटी स्टॉक है वैसे भी। शेयर इंडिया सिक्योरिटीज, अब देखो समझो, नंबर मुझे पूछे गए थे कि सर कैसे नंबर है, मैं बोलूंगा बहुत ही शानदार नंबर है। अब मैंने आपको कुछ, आप बोल सकते हैं, मैंने आपको कुछ स्टॉक्स दिए थे जैसे कि IIFL securities, ठीक है, नेम इंडिया, तो आप देख सकते हैं IIFL securities आज भी स्टॉक ऊपर है, ठीक है। मुझे एक सर ने कमेंट किया था, हालांकि मैं टाइमली रिप्लाई, रिप्लाई नहीं दे पाया था, तो सर ने पूछा था कि सर IIFL securities का स्टॉक क्या 200 जा सकता है, तो मुझे तो अभी यस दिखाई दे रहा है, ठीक है, 200 जा सकता है। अब यहाँ पे मेरी कमेंट ज्यादा दिखाई दे रही है, देखो यहाँ पे 4 दिन पहले एक सर ने पूछा था, ठीक है, मैं कमेंट्स पढ़ता रहता हूँ लेकिन टाइमली रिप्लाई नहीं दे पाता, तो आप ये समझो कि हाँ चांसेस मुझे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। वैसे ही शेयर इंडिया का स्टॉक अगर बात करने जाए तो नंबर मुझे काफी पॉजिटिव दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो बंदा सपोर्ट ले रहा है, बेस क्रिएट कर रहा है, जैसे 1900 को ब्रेक करेगा वापस एक मोमेंटम आ सकते हैं। अब इससे बेटर स्टॉक मुझे मार्केट में कोई नहीं दिखता, ठीक है, क्योंकि स्टॉक गिरता भी नहीं है, रेंज बना देता है और भाग जाता है, ठीक है, फिर भागेगा वापस रेंज बना देगा वापस भागेगा। आई बात समझ में? तो बंदे को जरूर स्टडी कीजिएगा, बंदे में दम है। Share India securities number profit positive आता हुआ दिखाई दिया है, ठीक है। अब देखो मार्केट में बहुत सारे रिजल्ट्स आए हैं तो हम लोग सभी तो डिस्कस नहीं कर सकते, कुछ डिस्कस करते हैं, जैसे कि टेक महिंद्रा। देखो मुझे इसके नंबर बहुत बहुत वीक दिखाई दे रहे हैं। अब पता नहीं अनुमान क्या था, बड़े प्लेयर्स ने क्या अनुमान किया था या ब्रोकरेजेस हाउस ने, लेकिन मुझे ये नंबर बिल्कुल भी पसंद नहीं आए। देखो सोचो खुद, IT stocks, जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूंगा, बिरला सॉफ्ट, इसका profit quarter to quarter year to year देखो, ईयर टू ईयर हजार परसेंट का जंप, क्वार्टर टू क्वार्टर में भी यहाँ पे 20 से 22 करोड़ का जंप मिनिमम है। इवन इंफोसिस टीसीएस के नंबर बेटर है, ठीक है, हल्का सा ग्रोथ मुझे टीसीएस के नंबर में दिखाई दिया है। तो क्या टेक महिंद्रा के ग्रोथ इतना डाउन होना चाहिए था ईयर टू ईयर? 60% का डाउन, मुझे ये बहुत नेगेटिव दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो चांसेस ये हो सकते हैं कि टेक महिंद्रा का स्टॉक कल गिरेगा, ठीक है। अब मैं कंफर्म तो नहीं बोल सकता क्योंकि बड़े प्लेयर्स क्या सोचते हैं, उसका अनुमान क्या है, तो वो मुझे तो आइडिया नहीं है अभी के लिए, ठीक है। तो आप ये समझो कि अगर ये गिरा तो कम से कम ये स्टॉक हजार के आसपास फिर दो तीन महीने के लिए रह जाएगा, अगर गिरा तो की बात है, मैं कंफर्म नहीं बोल सकता, अगर गिरा तो। अगर नहीं गिरा, ठीक है, तो स्टॉक वापस 1700-1800 तक जा सकता है। तो हम लोग इसकी मोमेंटम कल फोकस जरूर करेंगे। हालांकि लॉन्ग टर्म के लिए कोई कचरा नहीं है स्टॉक, लेकिन जिस तरह से रिजल्ट है मुझे लगता है कि बड़े प्लेयर्स एक बार रिएक्शन जरूर देंगे स्टॉक में। रिएक्शन यानी कि भाई बड़ी मोमेंटम ला सकते हैं, और 4-5% नेगेटिव में भी हो सकता है, ठीक है। तो ये बात ध्यान में रखिएगा। बिरला सॉफ्ट, अब देखो बिरला सॉफ्ट के नंबर बहुत ही मुझे शानदार दिखाई दिए, इससे बेटर नंबर शायद बिरला सॉफ्ट पेश ना कर सके। तो एक बार स्टॉक देख लेते कहां पे ट्रेड करा है। देखो लाइफ टाइम हाई के आसपास ट्रेड करा है, कंटिन्यूअसली बिग बुल पैटर्न है। स्टॉक ने जो मोमेंटम स्टार्ट की थी 260 से आज ये 800 पे है। वन वे रैली करता हुआ दिखाई दिया है बिरला सॉफ्ट। अब मोमेंट, अब देखो नंबर हम लोग स्टडी करेंगे, 7 दिन के बाद अगर 7 डेज का हाई सस्टेन कर लेता है तो बिरला सॉफ्ट में मुझे पॉजिटिविटी दिखाई देती है। तो देखते हैं यहाँ पे कल की मोमेंटम कैसी रहती है, बाकी नंबर्स मुझे पॉजिटिव दिखाई देते हैं।
एंड देखो आखिरी दो न्यूज बची है, Laurus Lab and defence news. तो Laurus Lab के नंबर की बात करने चाहिए भाई, बहुत ही बेकार नंबर है, इससे बेकार नंबर में सीएस ने नहीं देखे। स्टॉक इतना गिरने के बाद भी 114 की पी अभी हो चुकी है, क्यों? नंबर वीक है, ठीक है। प्रॉफिट देखो 90% क्रैश हुआ, इतना ज्यादा प्रॉफिट कौन क्रैश करवाता है? 90% का प्रॉफिट क्रैश, वो भी पिछले दो क्वार्टर में कंटिन्यूअसली, ठीक है। 200 करोड़ कंपनी करने वाली प्रॉफिट आज 30 करोड़ का प्रॉफिट करी है, तो भाई प्रॉब्लम तो है ना, ठीक है, प्रॉब्लम है ना। तो ये थोड़ा नेगेटिव सिनेरियो है, देखते हैं स्टॉक की मोमेंटम कैसी रहती है, लेकिन मुझे नंबर्स काफी वीक दिखाई दे रहे हैं। वैसे लाइव मार्केट में if I am not wrong आ चुके थे, रिएक्शन शायद ज्यादा नहीं आया, तो अगर गिरा तो 300 पे एक सपोर्ट है, ठीक है। एंड uh, मुझे तो नहीं लगता इतना जल्दी ये रिकवर करेगा, ठीक है, मोमेंटम आएगी शॉर्ट टर्म के लिए, लेकिन देखते हैं अभी क्या होता है। स्टॉक में रिजल्ट काफी वीक है। अब देखो आखिरी न्यूज बची है डिफेंस स्टॉक में, माजगन डॉक को एक order if I am not wrong मिला है, 1070 करोड़ की डील है, जिसमें 14 पेट्रोल वेसल्स कुछ यहाँ पे इनको ऑर्डर्स मिलते हुए दिखाई दिया डिफेंस मिनिस्ट्री से। तो देखो शॉर्ट एंड सिंपल में डिफेंस से इनको ऑर्डर्स कंटिन्यूअसली मिल रहे हैं, आफ्टर बजट, ड्यूरिंग बजट या कुछ भी हो, ठीक है। तो आप माजगन डॉक या कोचिन शिपयार्ड जैसे स्टॉक को जरूर रडार पे रख सकते हैं, कुछ ना कुछ ऑर्डर्स मिलते रहते हैं, ठीक है। तो मान लो अगर डीप बीप आए ये स्टॉक, मैं आपको एक लेवल बता देता हूँ, मान लो बजट के बाद कुछ फॉल हुआ, मैं कंफर्म नहीं बोल सकता, लेकिन जस्ट एग्जांपल अगर फॉल हुआ तो स्टॉक को जरूर कीजिएगा। आप बोलते हैं ना कि सर क्वालिटी स्टॉक को ऐड करना चाहिए नीचे पे, तो कौन सा स्टॉक खरीदे, ठीक है। तो मैं हमेशा बोलता हूं कि अच्छे स्टॉक्स खरीदो जिसका फ्यूचर ब्राइट है, तो इसका फ्यूचर ब्राइट मुझे दिखाई देता है। तो आप ये समझो कि स्टॉक 1500 के आसपास अगर मिले फ्यूचर में तो पॉजिटिव होगा, बाकी अगर फॉल बॉल नहीं हुआ, वैसे ये न्यूज तो पॉजिटिव है तो स्टॉक कल ऊपर जाना चाहिए, लेकिन मैं बात कर रहा हूं अगर गिरा, मान लो भाई बजट के बाद कुछ भी प्रॉफिट बुकिंग आई तो की बात है, ठीक है। बाकी तो कल ये मोमेंटम प्लस साइड पे कर सकता है। तो होप आज का ये पूरा का पूरा आपको एनालिसिस समझ में होगा। चलिए फटाफट बात करते हैं, यहाँ पे काफी लोगों की क्वेरीज आ रही है, ठीक है। अब देखो अगर कोई डाउट होता है एक बार पूछ लेना, आ, मेरा आ, आपको समझाने का तरीका या कुछ भी आपको इश्यूज लगते हैं तो मुझे कमेंट जरूर कर देना। चलिए काफी लोगों को मेरा स्टॉक्स एनालिसिस समझ में आ रही, पसंद आ रही है। एचएफसीएल में मैंने बताया था आप लोगों को, काफी लोगों को प्रॉफिट हुआ, कॉन्ग्रेचुलेशंस। अब देखो क्वेरी हम लोग लेते हैं तनला के बारे में, मुझे काफी मल्टीपल क्वेरीज आई थी कि सर रिजल्ट बहुत बेकार आया है, स्टॉक दो दिन से फॉलो हुआ है, क्या करना चाहिए, ठीक है। मेरा 10% का प्रॉफिट है। तो देखो तनला वैसे हमारा one of the hot favourite stock था, तो वो क्वेरी कवर कर लेते हैं। देखो on a serious note reactions काफी मेजर है, ठीक है। दो दिन में जो फॉलो है काफी मेजर रिएक्शंस है। अब देखो अगर आपका, मैं वैसे सीरियसली बोलना चाहूंगा, इसकी मोमेंटम वन थाउज़ेंड के लेवल पे खत्म होनी चाहिए, सपोर्ट लेना चाहिए स्टॉक को। देखो अभी शॉर्ट टर्म के लिए शॉर्ट एंड सिंपल में ये समझो, शॉर्ट टर्म के लिए शायद मोमेंटम फेड अप फेड हो चुकी है, यानी कि मोमेंटम शॉर्ट टर्म के लिए एक आध महीने के लिए या दो महीने के लिए मैक्सिमम खत्म हो चुकी है पॉजिटिव साइड पे। लेकिन स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए खराब नहीं हुआ। यस, लॉन्ग मतलब छह महीने साल भर के लिए व्यू खराब नहीं है स्टॉक में, ठीक है, ये टेम्पररी रिएक्शंस है। तो मुझे लगता है कि स्टॉक में यहाँ पे हजार और मैक्सिमम 800 पे सपोर्ट ले लेगा। अब आपको क्या सोचना है, अगर मैं आपकी जगह होता मैं क्या करता, मैं स्टॉक को स्टेबल होने देता। मेरा अगर लॉन्ग टर्म का व्यू है, मेरे पास फंड्स है और मैं शॉर्ट टर्म का नहीं सोच रहा हूं, तो मैं क्या करूंगा, स्टॉक को स्टेबल होने दूंगा। अगर स्टॉक बीस दिन एक रेंज में निकाल देता है, अब वो 800 पे हो या 1000 पे हो, मैं एवरेज का सोचूंगा, ठीक है, एवरेज का सोचूंगा। और एवरेज कितनी क्वांटिटी करूंगा, मान लो मेरे पास बीस हजार की इन्वेस्टमेंट अमाउंट है तो मैं दस हजार की एवरेज कर लूंगा, ठीक है। तो ये आप स्ट्रेटेजी फॉलो कर सकते हैं। बाकी शॉर्ट टर्म में स्लाइड वीकनेस है तो हजार पे मुझे दिखाई दे रहा है, यानी कि पांच परसेंट का फॉल अप्रोक्सीमेटली मुझे दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो थोड़ा केयरफुल रहना है। अगर वेरी शॉर्ट टर्म का व्यू है तो अभी एग्जिट कर लीजिए, बाद में री एंट्री कीजिएगा, ठीक है। बाकी खराबी हुई नहीं है स्टॉक में, ये बात ध्यान में रखिएगा, ठीक है। इतना ज्यादा भी पैनिक नहीं करना है, छह महीने अगर उससे ज्यादा का व्यू है। एचएफसीएल देखो, मैं एचएफसीएल वैसे ऑलरेडी कवर कर चुका हूं, ठीक है। आज के वीडियो में मुझे पता नहीं यहाँ पे मल्टीपल क्वेरीज आई थी एचएफसीएल की भी, क्लियर। तो मैंने एचएफसीएल देखो इस वीडियो में अलग से मैंने प्रॉपर बताया है। मुझे लगता है 140 तक जाना चाहिए। अब देखते हैं इसके रिजल्ट नजदीक है तो क्या इंपैक्ट आएगा, लेकिन चांसेस तो है, ठीक है। चलिए ट्राइडेंट यहाँ पे क्वेरी आई थी तो ट्राइडेंट कवर कर लेते हैं कि सर ट्राइडेंट में क्या हो रहा है। देखो ट्राइडेंट की मोमेंटम, हाँ हाँ ध्यान से सुनना, मैंने आपको यहाँ पे बताया था कि ट्राइडेंट में मुझे बिग बुल पैटर्न दिखाई देती है। अब जो इन्वेस्टर्स हमारे साथ अभी जुड़े हैं जिनको नहीं पता बिग बुल पैटर्न क्या होती है, तो जैसे कि मैं बोलता हूं कि थ्री पॉजिटिव कैंडल्स, यहाँ पे थ्री टू फोर कैंडल्स है, यानी कि बड़े प्लेस की एंट्री, एंड लाल कलर की लाइन यानी कि ट्वेंटी डे वहां पे support, twenty exponential moving average पे सपोर्ट, ठीक है। और जिस तरह से पुल बैक करा है बड़े प्लेयर्स की एंट्री है, और इसको बोलते हैं बिग बुल पैटर्न। और बड़े प्लेयर्स की अगर एंट्री होती है यानी कि एफआई की, ठीक है, बड़े प्लेयर्स यानी कि एफआई मैं हमेशा कंसीडर करता हूं मैक्सिमम, फिर डीआई भी आते हैं। तो आप ये समझो कि वो एक साल मिनिमम मुझे लगता है एंट्री करते हैं, छह महीने से एक साल भर का व्यू रखते हैं और स्टॉक में मोमेंटम आठ अस्सी परसेंट से सौ परसेंट की रखते हैं, ठीक है। मैं जैसे कि आपको समझाता हूँ वो एक महीने के लिए नहीं होता, एक साल का व्यू होता है। तो जिस तरह से स्टॉक ने ब्रेकआउट किया है, स्टॉक का ब्रेकआउट चालीस रुपए के आसपास है, और स्टॉक का अगर मैं सौ परसेंट की भी मोमेंटम कंसीडर करता हूं तो मुझे लगता है ये हंड्रेड तक जाना चाहिए, माफ कीजिएगा अस्सी तक जाना चाहिए, एटी रुपीज तक, ठीक है। अब वो कब तक जाएगा तो क्या आप ये समझो कि एक साल भर के अंदर जा सकता है, जहां तक मेरी एनालिसिस है। आपने फाइनेंशियल एडवाइजर को पूछ लीजिएगा, कंसल्ट कर लीजिएगा, लेकिन मुझे यहाँ पे बड़ी मोमेंटम दिखाई देती है। तो स्टॉक रिजल्ट एक बार हम लोग वेट करेंगे, अगर किसी ने एंट्री की है कोई इश्यूज नहीं है, रिजल्ट का मैं वेट करूंगा कंफर्मेशन के लिए, और चांसेस है कि 40 के नीचे ये स्टॉक क्लोजिंग ना दे। मैं बात करूं क्लोजिंग की, ठीक है। तो स्टॉक जब तक 40 के ऊपर है पॉजिटिव है, और बहुत जल्द मुझे लगता है कि 50 को भी क्रॉस करके निकल जाएगा, ठीक है। अब हो सकता है 50 को क्रॉस करने में एक आध महीना ले ले, लेकिन भागने का जैसे ही मोमेंटम स्टार्ट किया आराम से भागना स्टार्ट करेगा, भागेगा बहुत खतरनाक, ठीक है। जिस तरह से भागता हुआ आपको दिखाई दे रहा है वारी एनर्जी का स्टॉक, देखो एक क्वेश्चन था यहाँ पे वारी एनर्जी, सी वारी टेक्निकल, वारी के बारे में बताइए। देखो वारी टेक्नोलॉजीज, मैं वैसे वारी एनर्जी का आपको माफ कीजिएगा, वारी रिन्यूएबल का आपको स्टॉक के बारे में बात करना चाहूंगा। मैंने अभी रिसेंटली आपको यहाँ पे भी बताया था, सी कहाँ पे गया ये स्टॉक, रिस्क है तो इसमें पैसा डबल होगा, उसमें ये स्टॉक बताया था वारी रिन्यूएबल्स। उससे पहले भी स्टॉक ने जब ब्रेकआउट किया था 2000 के आसपास तभी भी बताया था। आप बोले सर मुझे यहाँ पे एंट्री का मौका नहीं मिला, भाई मैंने पहले भी वीडियो बनाया था, ठीक है। अब स्टॉक्स, अ, रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर है, इसको भी बेनिफिट हो सकता है सोलर का, तो इसको भी आप स्टडी जरूर कीजिएगा। अगर डीप विप मिलता है, अगर फ्यूचर में फॉल बॉल होता है, इसको स्टडी जरूर कीजिएगा, ठीक है। ये बहुत बंदा काम का है। एंड अगर बात करने जाए वास सोलर की, तो वास सोलर बंदा अच्छा है, लेकिन एसएमई स्टॉक है तो मुझे थोड़ा वॉलेटाइल दिखाई देता है। बाकी बंदे में दम है तो लॉन्ग टर्म के लिए कोई इश्यूज नहीं है वास सोलर में भी, ठीक है। चलिए एंड आईआरबी एक आखिरी स्टॉक बचा है जो मुझे क्वेश्चंस आए थे, ठीक है। अ, सर आईआरबी में क्या होना चाहिए, तो देखो आईआरबी के रिजल्ट नजदीक है, ठीक है। हालांकि बिग बुल मोमेंटम है लेकिन रिजल्ट नजदीक है, तो कंफर्मेशन रिजल्ट के बाद हम लोग कुछ कर सकते हैं कि स्टॉक में आगे क्या होगा, ठीक है। तो रिजल्ट तक का वेट कर लो, स्टॉक में 50 का एक रेजिस्टेंस है, देखते हैं यहाँ पे क्या होता है, लेकिन स्टॉक रिजल्ट के बाद हम लोग प्रॉपर इसका फाइनल डिस्कशन कर सकते हैं, ठीक है। तो होप आज का वीडियो समझ होगा, पसंद आएगा। कोई क्वेरी रहती कमेंट कर देना, टेलीग्राम में नहीं है जाके जुड़ेगा, और अगर आपको Demat अकाउंट ओपन करना है हमारे लिंक से Demat अकाउंट ओपन कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।